नमस्कार, मैं आपका साथी दलीप कड़वासरा आज एक बार फिर से usha godara YouTube channel पर हाजिर हूँ। आज मैं आपके सामने एक नया बिंदु लेकर के उपस्थित हुआ हूँ। कक्षा में जब हम शिक्षण कार्य करवाते हैं तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जहाँ बच्चे भ्रमित होते हैं और अध्यापक भी उसका बढ़िया अंतर या उनका अर्थ जो है बच्चों के सामने स्पष्ट नहीं कर पाते सरल भाषा में, ताकि बच्चे उनको समझ सकें। इसी तरीके के दो तीन शब्द मेरे ध्यान में आए जो अक्सर पढ़ाते समय या बच्चों का उन शब्दों से वास्ता रहता है, जैसे भाषण है, संभाषण है, अभिभाषण है, कि इन शब्दों में अर्थगत अंतर क्या है, क्योंकि देखने में पढ़ने में ये शब्द एक जैसे प्रतीत होते हैं, लेकिन फिर भी इन तीनों में बहुत अंतर है। भाषण की चर्चा यदि हम करें तो भाषण ज़्यादातर खुली जगह में किसी सड़क पे नेताओं द्वारा दिए जाते हैं और हम देखते हैं कि जो व्यक्ति भाषण देता है उसके अंदर उस भाषण में कोई निश्चित मुद्दा नहीं होता, मुद्दे जो है बदलते रहते हैं। भाषा की दृष्टि से भी देखें तो शालीनता नहीं होती, अमर्यादित शब्दों का प्रयोग होता है, गुस्सा होता है, जो श्रोता है उनका भी उससे सहमत होना या वो लोग उसकी बात को सुन रहे हैं या भाषण को सुन रहे हैं, ऐसा भी कोई ज़रूरी नहीं होता। उसके बाद में यदि हम संभाषण की बात करें तो संभाषण वह स्थिति होती है भाषण से हट करके जब दो या दो तीन लोगों के बीच में शालीनतापूर्ण बातचीत होती है, जिसके अंदर एक व्यक्ति बोलता है और दूसरा धैर्य के साथ में उसकी बातचीत सुनता है और उसकी बात पूर्ण होने के बाद में जो श्रोता होता है <clears throat> वह अपना पक्ष जो है उसके सामने रखता है। यहाँ मर्यादा होती है, शालीनता होती है। इसको अपने कह सकते हैं कि जो साधारण विचार विमर्श होता है वह संभाषण की श्रेणी में आता है। उसके बाद में है अभिभाषण। अभिभाषण शब्द जो है यदि आप अखबार में देखते हैं, समाचारों में सुनते हैं, तो अपने देखते हैं कि जब विधानसभा का या लोकसभा का सत्र प्रारंभ होता है तो विधानसभा में राज्यपाल के द्वारा और संसद में राष्ट्रपति के द्वारा अभिभाषण दिया जाता है। वहाँ भी वह एक भीड़ के सामने अपनी बात रखता है। तो सोचने वाली बात यह है कि भाषण और अभिभाषण में फिर अंतर क्या हुआ? वहाँ भी एक वक्ता है और वहाँ भी श्रोता है, लेकिन दोनों स्थितियों में भाषण और अभिभाषण में बहुत अंतर है। कैसे? कि आमतौर पर अभिभाषण जो है किसी संस्था में दिया जाता है, जैसे विधानसभा हमारी एक संस्था है, संसद है एक संस्था है, जहाँ बुद्धिजीवी एक श्रोता के रूप में विराजमान होते हैं और अभिभाषण जब दिया जाता है तो श्रोता जो होते हैं वो शांत होकर के उसकी बात को सुनते हैं, जबकि भाषण में ऐसा नहीं होता। भाषण में तो शोर शराबा होता रहता है, विरोध भी हो सकता है वक्ता का, काले झंडे भी दिखा दिए जाते हैं, जबकि अभिभाषण जो है मर्यादित होता है, शालीन होता है, वक्ता की वाणी में जो है विद्वता झलकती है। और एक चीज़ और होती है, अभिभाषण जो व्यक्ति देता है, जो वक्ता है, वास्तव में वो उसके शब्द नहीं होते, वह किसी विचारों को वहाँ प्रस्तुत कर रहा है। जैसे राज्यपाल अभिभाषण देता है तो वह सरकार का पक्ष रखता है उस सदन के सामने, न कि खुद का। इसी तरीके से जब राष्ट्रपति जो है अभिभाषण पढ़ता है तो वह भी उसका खुद का पक्ष न होकर के वह सरकार का पक्ष होता है। और ज़्यादातर अपने देखते हैं कि अभिभाषण जो होता है वो लिखित होता है। इसको लिखित इसलिए लेते हैं कि वह किसी दूसरे का पक्ष रख रहा है, नंबर एक, बात में कोई बदलाव नहीं आ जाए। दूसरा, बड़ा ही शालीनतापूर्ण बात रखनी होती है विद्वान लोगों के सामने, ताकि कोई गलत शब्द प्रयुक्त नहीं हो, अमर्यादित शब्द वहाँ प्रयुक्त नहीं हो, इसलिए जो है अभिभाषण को ज़्यादातर लिखित रूप में लिया जाता है। एक चीज़ और होती है व्याख्यान। व्याख्यान व्याख्यान के अंदर भी क्या होता है कि विचार वक्ता के द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं। भाषण अभिभाषण की दृष्टि से यदि देखें तो व्याख्यान इस रूप में अलग है कि व्याख्यान के अंतर्गत जो भाषण दिया जाता है, जो विचार प्रस्तुति होती है, वह एक ही बिंदु पर होती है। उस बिंदु से अपने हट करके वहाँ विचार नहीं रखते। यह भी किसी की जयंती पर, किसी संस्था में या कोई भी महत्वपूर्ण अवसर होता है, वहाँ व्याख्यान माला के अंतर्गत किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा अपने विचार प्रस्तुत किए जाते हैं। मेरे हिसाब से चार शब्द जो अपने लिए भाषण, संभाषण, अभिभाषण और व्याख्यान, इन चारों में आपके सामने मैं अंतर को स्पष्ट कर पाया होऊंगा। धन्यवाद।